जसकल बाद दे सारे दर्शकांदा बहुत बहुत स्वागत है सारे नुवर्बिन को दी प्यार परी सत्रियकार जी, मैं बिल्कुल थोनों सारे नुदस्या हुए अज इस खास शक्सियत सारे ना जोइन करन लगे है पूजा खना, वेल्नस एंट्रप्रोनियर रहे है ओथर ने बड़ी सूनी बुक को ना ने लिखी है और मैं एक्चुली ओपढ़ के ही उना नो इन्वाइट किता है कि मेरे सारे परिवार नालवी गल कर सकी है अगर उना दा मतलब मैं उना बारे दसा नाल नाल दसती रांगी बहुत लंबा उना दा सफर रहा है करियर पॉइंट आफ यू नाल भी ऐस विले पब्लिक स्पीकर ने, ओथर ने एक स्पिर्चुल पाथ दी जड़ी गल कर रहने अपनी बुक दे विच हुई the art of becoming whole दे विच you know she's calling it a guide to self mastery so अपने आप ते mastery के में हासल करनी है उस दे बारे काफी खुबसूरती नाल उनाने बडे सिंपल टरीके नाल जो लिख्या है मजे दी गल है कि she was not always like this so ना तो ही पुचहंगे कि किस ना जर्नी रही पर पहले ओ तो इक सिर्फ गार्परेट वो इविच वी बहुत कुछ करके आए निजवें शी वाइड आफ इस एमरेकने एक्स्प्रेस और बडिया टॉप कंपनी इन आलोना ने काम किता है माइक्रोसोफ, पेपसी, आइबीम, बट फिर एक ऐसा मौका आया जिड़ा, you know, बदलाव आया, सो असी बहुत कीन है गया, इच्छुक है गया के पुछी हो ना, किस तरह बदलाव आया और हून किस तरह लग रहे है, what is the difference, कि एक पूरी तरह क्रास्त माटेरियल वर्ड, और हुन एक और पाथ जिन्हों स्पिर्चुल ते सल्फ देवल्पमेंट नाम दे रहे हैं कीने, so please मेरे नाल वेलकम करो, पुजा खन्नानू, Hi, Pooja, how are you? Very good, Arvind, how are you? Very good, very good, thank you so much for joining me, we are grateful that you have taken this time to talk to us, and Pooja, you know our structure, very early, actually, you have come from another point of view, you know, five or six years, I remember, it's been a very good experience and I'm very happy to be back here, So good to have you, so Pooja, please tell me, पहले तो मेरे सारे परिवार को थोड़ा सा अपना corporate world का बताओ, क्या आपकी background, क्या है, आपने MBA किया, और क्या background आपकी corporate world में? जी, तो मैंने 13 साल काटे है corporate world में, और जादा करके strategy के departments में ही काम किया है, अमेरिका में, तो मैंने American Express, Microsoft, Pepsi, और उसके पहले इंडिया में, IBM, और विप्रो के साथ काम किया है, तो मैंने अपना MBA किया हुआ है, अमेरिका से, और मैं Darden University, Darden Business School गए थी University of Virginia में, जो top 10 business schools में से है, फिर बहां से मैंने काम किया है, Hong Kong में, Seattle में, New York में, और तेरा साल तक मेरा सफर रहा है corporate world में, और बहुत intense सफर रहा है, बहुत successful सफर रहा है, मैंने करीब 17 awards जीते थे उस career 13 साल में, काफी जल्दी वो corporate ladder, जो कितने वो में, क्लाइम कर रही थी, काँपे switch काँपे गुआ है, because what I understand, कि आपने लेटर एक company, you know, found की like, बनाई, Begin to Heal, तो उसकी बारी कैसे है, यह बिल्कुल different kind of company आपने खोड़ी, कि उसमें वो जो बीच में shift है, उसके बारे में कुछ ज़रूर बताईए, हान जी, वो बहुत भी महत्वपूर में shift रहा है मेरी life में, तो 13 साल corporate world में काम करने के बाद, मुझे को एक health condition हो गई थी, उसका नाम है adrenal fatigue, और adrenal fatigue के होता है, जो इसको आप काफी लोग chronic fatigue, you know, के नाम से भी जानते हैं, जिसे बहुत ठकान हो जाती है, stamina नहीं रहता है, आप चल भी नहीं सकते हैं और काफी time time आपको मुझे चक्क करें तो, you can call it a depression or what? Like totally exhaustion, nervous breakdown, or what do you? पूरी तरह बॉडी ने मेरे उपर सड़नली और बहुत ही सड़नली गिव अप कर दिया था यह उपर से तो मैनिफेस्ट होता है as physically आप depleted है आपके पास stamina नहीं लेकिन underlying उसका जो कारण होता है वो stress, anxiety और depression ही होता है लेकिन मुझे पता नहीं था कि मुझे stress और anxiety है क्योंकि मैं हमेशा ही हस्मोक के और lively और traveling the world और खुश रही हूं तो मुझे पूर realization भी नहीं थी कि मेरे पास इतने issues हैं जिसके कारण हो सकता है मुझे stress और anxiety हो अच्छा, so were you working long hours या मतलब physical also बहुत exhaustion हो रही थी हाँ I was working long hours और मैं अपने आपकी personal life में भी अपने आपको बहुत push कर रही थी तो मैं hiking करती थी पूरियत दुनिया में मैंने 13 countries में hiking की है मैं travel करने का शौक रहा है मुझे मैं travel भी बहुत करती थी तो काम में भी मुझे number one होना था और personal life में भी 1000 department में number one होना था और I think मैं दोनों तरफ से अपने आपको जो push कर रही थी उसके कारण मेरी body completely deplete हो गई और वो मुझे वो condition हो गई थी तो फिर क्या हुआ तो एक साल तो मैंने बहुत कोशिश की कि मैं western medicine के साथ कोशिश करूँ मेरे पापा इंडिया में CEO है बहुत भी बड़े pharmaceutical company की पूरे उन्होंने लॉरा बुश बिल क्लिंटन नेलसल मंडेला सब के साथ ग्लोबली काम किया हुआ है तो आई ट्राइब वेस्टन मेडिसन पहले तो दवाया की कोशिश की हॉस्पिटल के ट्राइब किया कोई कुछ ने डूंड सका मेरे सारे रिपोर्ट्स बिलकुल नॉर्मल थे एक भी चीज में कहीं कोई प्रॉबलम नहीं मिल सकी तो तब मैं एक साल बाद ठक हार कर आई मूफ तो अग्सटिक वेलनस और तब मैंने एक्यूपंक्शर ट्राइ किया हिप्नोटेरपी रेकी और एक स्पिरिच्छल कोच के साथ बात करने लगी और जब मैं बात करने लगी तब मेरे को रिलीजेशन हुआ कि मेरे को बहुत डीप स्ट्रेस और एंग्साइटी मैंने बांध के रखावा था जो मैं अपने आपको भी नहीं एकसेप्ट कर रही थी और वो रिलीज करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी था आगे बढ़ने के लिए तो तब मैं जब हुलिस्टिक वेलनेस के और बढ़ी छे महिने में बिल्कुल ठीक हो गई और तब मैंने डिसाइड किया कि अब मैं एक बिज्नस क्रेट करना चाहती हूँ जहां में लोगों को न्यूयॉर्क में कनेक्ट कर सकूँ फिर वलिस्टिक वेलनेस नहीं थे अफिर अफिर आफिर अफिर एपर जाने एक अफिर इस नहीं बनाया उसके बाद जाके लेवन बीगन तु ही आपने जो जो जिकर के बना था जिसमें 200-300 हमारे प्राकिशनर्स थे acupuncture, reiki, ayurveda naturopathy, homeopathy life coaching chiropractors, therapist ये अक्सर जिनको alternative therapies बोल देते हैं, उनको सबको आपने एक तरह से कथा किया, is it like gave a platform for them? हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल so I gave a platform for them and America में हमारा पहला platform Begin2Heal was the first company to build this holistic and less platform, so हम हर जगा फीचर हुए थे, Mind, Body, Green, Well and Good, Business Insider, Chicago Tribune, काफी अच्छे फीचर ले थे हम लोगो क्योंकि it did very well तो चांड साल मैंने कंपी चलाई और बस कुची महने पहले पिर मैंने वो कंपनी को एक्जिट करके क्योंकि एक बहुत बड़ी कंपनी को रिसंगी बेच थी इसको कंबाइन करके बिगिन तू हील के थू लोगो को लाँ पाना उनको हेल्प करने के लिए मुझे लगता है इसका एक हायो पर्फॉस था आप नोट पूजा विच इस ब्रिलियंट यूनोँ पॉइंट जहां पे हमें अपने स्पॉंसर्स को याद करना होगा लेते हैं एक चोटी सी ब्रेक but everybody else also please you can call बात कर सकते हो पूजा से बस थोड़ा सा ध्हान रखना कि पहुत ब्रीफ कॉस्टन्स पुष्णा let me take a short break welcome back पूजा एंविवड़ी लेतने ब्रेक्राबसर्जा यासे हम बात कर रहे थे पूजा कि आपने जो सारा अल्टरनेटिव थेरपी इस को खुद भी, you know, और मज़े की बात है कि आप उसको ब्लेसिंग बता रहे हैं अपने हेल्थ क्राइस को, एक शिफ्ट जो आपकी जिंदगी में वह आपको लगता है कि एक अगार पॉर्पेस है ये. किस तरह का उसके बाद का experience थोड़ा बताई है, जैसे आपने ये बुक भी लिखी है, you know, what does this have? मैंने तो पड़ी है, लेकिन आपकी इस तरफ ध्यान कैसे गया? तो ये जो बुक है, The Art of Becoming Whole, ये मैंने इसी साल लिखी है, इसी साल पब्लिश भी कर दी है, चौदा कंट्री में पब्लिश हुई है, और ये मैंने लिखी क्योंकि जो पिछले पांच या छे साल से corporate career छोडने के बाद, जो मेरे अंदर जो personal changes आएं, तो मैंने therapist के साथ काम किया, मैंने spiritual coach के साथ जो काम किया, जो सारी learnings मैंने सीखी उनसे, जो जो चीज़े spiritually मैंने सीखी, personal growth में मैंने सीखी, वो सब को मैंने combine करके इस book में present किया है, ताकि वो learnings दूसरों को भी help कर सके, जिस तरह it helped me, तो जो changes मैंने अपने अंदर लिखे हैं, वो अपने अंदर महसूस किया है, उसके बार में मैंने लिखे हैं, लेकिन book autobiography नहीं है, book मेरे बारे में personally बिल्कुल नहीं है, common lessons है, personal growth and spiritual growth की common lessons है, पुझा मुझे ध्यान आता है कि जैसे आपने उस crisis को चलो थोड़ा साल लग गया लेकिन पहचान लिया, कि you need to shift something, अपनी life में कुछ बदलाव की जरूरत है, पर कहीं इनसान बड़ी बड़ी देर लगता है कि उसी fatigue में चलते रहेंगे, और एक तो health fatigue की बात होगी, दूसरा bad relationships, या फिर number of bad relationships, one after another, तो पहचान में नहीं आते हैं, जैसे कई चीजें ऐसी chronic होई जाती हैं, तो यही मेरी जिम्दगी है, यही मेरा भाग्या है, तो कौन से signs है जिनको आपको लगता है कि shift आनी जरूरी है, मतलब जस पिचान लो कि अब shift आनी जरूरी है, दो तीन चीज है, एक चीज है अगर आपके life में लोगों के साथ बहुत जगड़े हो रहे हैं, तो वो एक बहुत बड़ा sign है कि shift जरूरी है, second sign यह है अगर आपके life में anger issues बहुत हैं, अगर आपके अंदर हो anger issues या आपके around किसी में anger issues हो, तो वो एक sign है, third है कि अगर आप depression में रहते हैं, sad रहते हैं लेकिन किसी से बोल नहीं पाते हैं, आप हमेशा एक हसमुक चहरा रखना चाहते हैं, या चाहिए आप जानते हैं आप depression में और बहुत continuously रोते हैं, either case, यह आपके लिए एक बहुत बड़ा sign है, और चौथा sign है जो आपके question में था कि जो लोग अपने life में जो pattern repeat होता रहता है, वो cycle में repeat होता रहता है, कि वोई जन्दगी में वोई problems क्यों आती रहती हैं, अगर जब तक आप उस issue का lesson सीख के आप change नहीं करेंगे, वो issues आपके life में दुबारा आते ही रहेंगे, तो जब तक आपके अंदर वो shift में आएगा, वो situation में shift में आएगा, लोगों में बतला आपनी आएगा, और वो situation गोल गुम के, गोल गुम के आती रहेंगे, अगर आप temporary change अपने आप में लाएंगे, तभी भी वो situation आती रहेंगे, वो change permanent होना चाहिए आपके अंदर, अच्छा, तो यह shift किस चीज को कह रहे हो आप, जैसे हम सब कुछ छोड़ चाड़ तो नहीं कर सकते हैं, हम सारे यह बोलेंगे, लेकिन वो किस तरह का shift चाहिए, कि हमारा जो पूरा धान है वो total, जैसे आप कहहे हो कि बच्पन से हमें, क्या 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 क् कि अपने चीज़ों के साथ साथ इस चीज़ का इतना महत्व पूरन होना और उसका बैलन्स करना मतलब वड़ यू ट्राइंग तो से कि क्या करना चाहिए मैं घरियू आपके जो लाइफ के जो पर्सनल गोल्स है उनको आप बेटर अचीव कर पाएंगे अगर आप personally एक spiritual पाथ पे रह सके या personally अपने आपको चाहिए उसका नाम आप अपना focus shift करें अपने अंदर कि आप peaceful loving joyous kind compassionate जादा बन सकेables हम लोग सब जब पैदा होते हैं, तो बहुत pure souls की तरह आते हैं इस दुनिया में, और जब चले जाते हैं तो उसी purity की और वाफिस चले जाते हैं, तो बीच में जो हम जिन्दगी बिताते हैं, यह जिन्दगी में जो हम एक सीखते हैं, यह हमारे soul का path होता है, जिसपे हम काफी lessons or learning सीखते हैं, अपनी पूरी जिंदगी actually एक school है और आप उस school के student है तो आपने क्या सीखा, यही सीखा और सीख के जो test देने होते हैं, वो भी इसी जिंदगी में देने होते हैं तो spirituality का मतलब यह है कि यह कभी नहीं बूलना कि यह जो उपर ही हम जो ego के satisfaction के लिए जो अपने material goals, check marks कर रहे हैं दुनिया के लिए के गाड़ी, बंगला, शादी, बच्चे यह वो, मैंने बैस लगे हैं autopilot में जिंदगी में उसके नीचे यह न भूले कि हम सब एक जैसे हैं, हम सब एक pure soul हैं और वो purity के को ना भूल कर बार बार उसकी और जाना, यह spiritualism है, तो personal growth वो है कि आप यह देखे कि अगर आपके life में stress और गुसा है, वो इसलिए क्योंकि आपके अंदर stress और गुसा है, so जैसे आपके book में मेरे chapter का ध्यान आ रहा है, जिस में आपने लिखा है कि everyone is यहाई Saya would say अगर कोई grasp कर सके कि हर कोई इनसान आपके around, आपका ही reflection आपका ही mirror है, और हर कोई situation आपका mirror है, तो आपको जो दूसरे में दिखता है वो quality आपके अंदर होती है अगर जो सबसे जादा तंग करती है दूसरे में जो सबसे जादा तंग करती है वो क्वालिटी, करेंगे, सबसे जादा तंग करती है, तो जो आपको बार बार लगता रहे, चाहे सास को बहु के बारे में, पती को पत्नी के बारे में, बहन को भाई के बारे में, या आपको अपने बॉस के बारे में, आपको अपने नेवर के बाप टवता रहता है, दूसरों के बारे में सोचता निये, selfish है, I mean, for one minute, Pooja, for one minute, ये बड़ी unnerving सी बात हो सकती है, realization, कि अरे, जो सब कुछ मैं गिला कर रही हूं, वो मुझ में ही है, it can be disturbing for some time, I am sure, but, it is, it is a very bitter pill to swallow, as they say, मतलब, ये accept कर पाना सबसे मुश्किल है, इसलिए मैं कह रही हूं, अगर ये एक lesson हम सीख ले, और अगर इस show के बाद कुछ, लोग बस ये एक lesson लेके, ये एक take away लेके चले जाए, तो, you know, I would consider this a success, कि ये realize कर पाना कि वो quality जो आप दूसरों में खटकती है, वो आपके अंदर होता है, वो ही रिष्टा होता है, जो आपका अपने ही साथ होता है, वाव, तो आपने इस से, इसमें, you've said it, पुझा, you've said in this, so that clearly signifies कि जब भी हम ऐसी situation में होते हैं, या हम अवेर हो जाएं कि, अरे, मुझे उसके इस character पे या इस behavior पे बहुत गुसार है, तो, you've said everyone is your teacher, so अगर हम उस तरह ले, कि ये मेरे लिए एक learning है, कि मुझे अपने आपको देखना है, कि मुझे ये इस पर इतना जादा क्यूं परेशान हो रही हु मैं, so that's great, and मुझे बड़ा अच्छा लगा आपने पोईट रुमी को यहां पे, you know, quote किया हुआ है, be grateful for whoever comes, because each has been sent as a guide from beyond, so जो भी तुमारे जिंदगी में आता है, वो एक guide की तरह है, एक teacher की तरह है, तो उसको अगर हम उस तरह से देखे, तो शायद अपना ही गुसा बहुत, you know, कम हो जाएगा, गुसा, irritability, जो uncomfortable, discomfort वाली हम बात कर रहे है, but more important, मुझे डेफिनिटली यह लग रहा है, क्यूंकि पहले है, जब मैंने आपकी बुक में भी, और मैं किसी और बुक में भी पढ़ रही थी, ऐसे, और वो रेलाइजाशन आई, तो बाके इत घस्व री, तो बाके घस्व रे इस्टर्बिंग, जो लगता है, सारों में जो गलती दिखती है, इसका मतला हम मेरे में है, तो इस्पर्बिंग है, लेकिन आप यह सोचे, बुस्चे, हीली कितना है, पहला, यहां, reaction is disturbing, क्योंकि आप सोस्ते हरे वाफ परे मैं ऐसी हूं, लेकिन second reaction is, अच्छा, अब मैं रेलाइस करती हूं, मैं ऐसी हूं, तो अब वो healing हो जाता है आपके लिए आपके लिए, आपके लिए और सबके लिए और सबके लिए। Exactly, and I think it is a great moment, अगर तुम उसको teaching moment की तरह लेलो, जैसे अब मैं, I try to remind myself, yeah, जो इंसान आपका पेशन सबसे जादा टेस्ट करता है, जिसको गुसा आजाता है कि यह बार बार क्यों करता है, वो इंसान आपका teacher है क्योंकि वो आपको पेशन सिखाने के लिए जब तक आप पेश क्योंकि आपके लिए वो आए है तेच करने के लिए, how to be more patient. That's so beautiful, Pooja, I have experienced this and I, you know, the awareness had just made me feel so happy कि कोई चीज इतनी अटोई करती है किसी में तो दूदन यो रिलाइस के आपको खुद अपनी कोई कम्यां बताने के लिए है, let me take a short break here, please everybody else, do not go anywhere. वेलकम पुजा और सार्या दाफिर स्वागत है। पुजा अशी गल कर रहे सी। कि दे बारे गल कर रहे सी। के मिरर, we all are mirrors, हना? जड़ा बंदा सामने आए है, साद्या एक तरह ना लाइना है। कि दे बारे गल किती है, आसी पड़े भी रहे हैं पट उस तरह समझ नहीं आया कदी। So, you know, it's really helpful the way you're saying. पुजा थ्वानू की लगदा है, जदो इस पाथ ते चल पे, इक वारी जड़ा वननेस है, जदो सानू है समझ आजाए है, के सार्या चोही जोत है। You know, we keep saying about it, के कभी तो समझ आजाएगी, I at least do that, You know, सब में एक वोई जोत है, वोई है, So, probably, उसकी वज़े से हम non-judgmental होंगे, कुछ, कुछ, कुछ में समझ आजाएगी, लेकिन अपने में क्या बदलाव आपको मोटा मोटा क्या लगता है, कि वो पूजा जो पहले corporate world में थी, और यह नहीं क्या आप corporate में नहीं कर सकते हैं, अब भी वही, लेकिन अब यह जो आपकी journey रही है, उसके बाद पूजा में कुछ बदलाव खास तोर पर क्या है? काफी बदलाव आया है, और बहुत counts, लेकिन मैं तीन चीज़ों के बारे में बात करती हूँ, और यह तीन टॉप lessons भी होंगे जैसे मेरे बुक के और मैं correlate करके बताती हूँ कि वह मेरे लाइफ में भी कैसे बतलावा है, पहली चीज़ जो काफी common है, हम लोग के बीच में वह है victim consciousness, यानि लोग जो सोचते हैं high में बैचारा, high में बैचारी, कि मेरे साथ उसने यह मुझे कह दिया, मेरे साथ यह हो गया, मेरी जॉब चली गई, वो मेरे साथ ऐसा करते हैं, यह मेरे साथ ऐसा करते हैं, अपने आपको जब आप बैचारा महसूस करते हैं, तब आप victim mentality में होते हैं, और जो लोग victim mentality में होते हैं, वो बहुत ही disempowered हो जाते हैं, तो आपने अपने अंदर की जो शक्ति, जो power, strength, confidence है, वो आपने किसी और ने दिया है, आपने ये काए कि क्योंकि उसने मुझे ये कहा, देखो मैं sad हो गई, क्योंकि उसने मेरे साथ ये क्या या मेरे साथ ऐसा हो ग अपने ये कि पिछार ही इवन एंगर, अपुछा, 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 वोट एंगर अलसो, क्योंकि वे कि मुझे भूट गुसा आते हैं, लेकिन मुझे, मैं इस सिचुएशन में हूँ कि मुझे वो गुसा दिलवा देते हैं, ये, परेक्ट, नावो ही मेरा लिए के लिए पते हम जो पहंए ओक मेरे कारहंसी है और जिस दरा मैं बैन को प्रेश आप है इस फैरा मैं बैना का रोत है कि और भी स्टु पास पता है तो इस मी आपकी दिगा आप संट शोय大概 देख तकर टrait कोまईय है मुजल एक रइपिता है तो हमने पावर किसी और को दे दी, पर जब हमने अकाउंटबिलिटी ली के नहीं, जो भी हो रहा है, मुझे देखना है कि मेरा रेक्शन क्या है? मैं वो मेरे control में नहीं है भारवालों का behavior या situation लेकिन मेरे control में है जो मैं react करती हूँ तो power मैं अपने हाथ में ले ली वापस यानि कि अगर आपको किसी ने कुछ कह दिया कि आप बुरे हो उस बात पर बुरा लगना या नहीं लगना ये तो आपकी चोईस है उस बात में गुसा होना या नहीं होना या आपकी चोईस है उस बात पो personally लेना या नहीं लेना ये तो आपकी चोईस है तो आपके control में जो है उसको तो positive control रखे कह दिया तो कह दिया यह उसकी belief है क्योंकि वह अपने नजरों से अपने perspective अपने lens से देख रहा है इसका मतलब यह नहीं कि वह बात मेरे बारे में सच हुझा तो इसको तो इसको थानक्यू बोलो हो सकता है आप सोचते हो कि मैं selfish हूं हो सकता है मैं हूँ तो हो सकता है मुझे कुछ change करना चाहिए तो offend होने की बज़ाए personally लेने के बज़ाए क्या यह आपके लिए growth opportunity है to change yourself तो उस इंसान से गुस्सा होने के बज़ाए अगर आप उनको thank you बोले money-man में आप सोचे कि यह मुझे कुछ teach करने आए तो वो आपने positive spin दे दिया instead of feeling sorry for yourself perfect तो दूसरी सीज़े जो आपने कही एंगर के बारे में एंगर इंसान को दो कारण से आता है और बहुत लोग यह समझते ने कि मुझे गुस्ता क्यों आता है एक कारण हता है sadness क्योंकि आप एंगर के नीचे actually दुखी है, hurt है लेकिन आप वो अपनी hurt या vulnerability नहीं दिखाना चाहते हैं आप एंगर दिखाना चाहते हैं क्योंकि आप दिखाना नहीं चाहते हैं कि मैं weak हूँ, मैं vulnerable हूँ तो आप एंगर दिखाते हैं तो आप एंगर के यही दो cause है, या तो sadness या तो guilt या तो आप अपना दुख चुपा रहे है या तो अपना गिल्ट चुपा रहे है तो अगर आपको अपने अंदर का एंगर रिलीज करना है तो या तो उस वो जो issue आपको trigger कर रहा है वो जो दुख दे रहा है उस दुख को आप हील करिए या वो guilt है वो guilt को release करें वरना आपके अंदर वो anger का cycle वापस वापस आता रहेगा और गिल्ट को भी अगर थोड़ा सा हम देखें पूचा कर लो या पूचा गिल्ट को भी अगर हम देखें थोड़ा सा तो basically हमारा ही चाहे वो हम करे जा रहे हैं लेकिन हमारी उसकी classification है कि वो गलत है कहीं जो कर रहे हैं वो गलत है कोई subconscious में हमें उस चीज को हमने गलत माना हुआ है I mean surface पे नहीं मान रहे हैं लेकिन somehow deep down we think we are it's wrong so that's why the guilt comes so go ahead please yeah correct तो और एक angry इंसान को जिसको especially chronic anger issues हो जितना बोलो आपको anger issues है उसको पता है खुद क्यू से है और उस बात का जो guilt है उसको चुपाने के लिए कभी कभी और और भी गुस्ता हो जा और इसी type के लोगों के अंदर के घरों के अंदर domestic violence के cases होते हैं और इस साल भी divorce rate सब सबसे हाइस है domestic violence cases, सबसे हाइस है New York Times की headlines रहे चुकी है, highest cases of domestic violence recorded this year, highest cases of depression recorded this year, COVID has been, 2020 has been a very tough year for many people, लेकिन we'll keep talking about this more, छोटी सी ब्रेक लेते हैं जी, welcome back everybody, so Hanji, Pooja हम बात कर रहे थे कि आपका जो पहले Pooja, अब Pooja और जो differences आपने देखे हैं, वो बहुत helpful हैं, हमें भी पैचानने में कि क्या-क्या चीजे समझने में, so anger and आपने का victim consciousness or what did you say, yeah, I have to collect my thoughts तीसरा में कहनी पाई थी पहले break के पहले, लेकिन that would be disappointment, हम लोगों में disappoint बहुत होते हैं, और वो disappoint इसलिए होते हैं क्योंकि हमने बच्पन से conditioning के कारण decide कर रखा हैं, हरे के लिए dream role दे रखा हैं, मेरे मम्मी के dream role यह है, dream role में मम्मी ऐसी होनी चाहिए, पापा ऐसे होनी चा से वो respond नहीं करते हैं, how you expect, हम disappoint हो जाते हैं, पटाफ़, क्यों यह disappointment आती है, यह एक जरूरी बात में कहना चाहूंगी, क्योंकि हमारे अंदर जो एक void है, एक lackness है, हम वो emptiness है, हम वो emptiness फिल करना चाहते हैं, दूसरों लोगों से वो reaction पाकर, वो specialness पाकर, वो attention पाकर, वो love प आपने आपके अंदर से डूंड होगे, किसी और की नजरों में नहीं डूंड होगे, तो आप जादा खुश रहोगे, जब को आप respect और self-worth किसी और की नजरों से इस रहोगे, तो, you know, you'll remain a beggar for your life. I mean, I understand a simple way would be, कि हमने बच्पन से सुनाया कि, intimate partner, boyfriend, wife, husband, I love you बोले, supposedly वो बहुत सारे इस बिफरेंट तरीके से I love you बोले हैं, लेकिन वो तीन शबन नहीं बोले हैं, तो हम दिसर्पांटे हैं, कि और हम फ्रॉस्त्राइट हैं, तो मेरी मेरीज को समराइज कर दिया एक लाइ कि मुझे हमेशा लगत था कि यह हमेशाँ लगता था कि यह रोमेंटिकली क्यों नहीं मेरे husband express करते हैं, क्योंकि लेकिन वो हजार चोटी-चोटी चीजों में express करते थे लेकिन वो जो फिल्मों को देख देंके, बड़े होके, expectation हो भी ती नहीं, एक dream role दे दिया था, बोली म मेरे अंदर वो चेंज और रिलाइजेशन आना ज़रूरी था था कि I stop putting this pressure on my husband also. तो जब मैं बदली, तो मेरे husband और मेरे बीच का रिष्टा भी बदला, मेरे parents और मेरे बीच का रिष्टा भी बदला, मेरे भाई और मेरे बीच का रिष्टा भी बदला, क्योंकि मेरे रिष्टा अपने आप से बदल गया, मैं अपने आपको इतना प्यार करती हूँ, अपने आपको रिस्पेक करती हूँ, अपने आपका सेलफवद अपने अंदर से ढूंडती हूँ, इन लोगों से नहीं ढूंडती हूँ, और जब आपने आपको प्यार करोगे, आपने आपको रिस्पेक्ट करोगे, आपकी दुनिया आपको अपने आप प्यार और रिस्पेक्ट करना शुरू करतेगी So this is really huge Pooja, like, जैसे आप कहरे हो, कि हम लोग कुछ ना कुछ अपनी कमी महसूस करते हैं और उसको भरने के लिए, दूसरों को एक set pattern में डाला हुआ है, एकस्पेक्टेशन यह जो भी आप कहरे हो, कि वो उसी तरह बहें करेँ और वो एक false कहलो या जैसे भी fantasy कहलो कि एक script के रखी रहे scripted, हाँ तो उसमें नहीं बैट आप पूपने के एक script दिखी हुए है कि ये scene 1, actor papa should act like this screen 2, actor mammy की ये role होनी चाहिए but that's not life that's not life हर इंसान अपने संसकार लेके आया है हर इंसान अपने beliefs, value systems हर सोल की एक जर्णी लई है प्रीविएस लाइफ से इस लाइफ से आगे भी जाएगी और वो जो लेसंस सीख किया है वो आपके कारण वो नहीं चेंज कर सकते हैं तो आपने बहुत सारी टिंगर्ड की है व क्योफ की जांट में तो मैंने हर चाप्टर में जैसे एक लेस्न मेंशन किया वो लेस्न को एक प्रैक्टिकल तूल और टेक्नीक मेंशन किया हर चाप्टर में और हाव यू रिलीज बैटर्न फम यू एक टूल है जिसका नाम है EFT टैपिंग यह ग्लोबली बहुत पॉपिलर हो चुका है तर ज्म और हां भॉपिलर है यह पिए लए ग्लोबली बहुत है कि यह प्रैक्टिकल ना सुरू करें यह तैपिंग के पॉइंट अर यह तपिंग के पॉइंट होते हैं और यह ग्जाट पॉइंट एक पॉइंट्स में अगर आप तक करते रहे और नीचे से और फिर यहां फेड के ऊपर and then go back in that fashion and start saying I feel angry because this person has hurt me a lot. I feel angry because I lost my job. I feel angry because I don't have enough money. I feel angry because I feel misunderstood. I feel angry because I feel rejection from people around me. I feel angry because you know the government is not doing its job. जो भी अगर आपको tap करते करते वो releasing statements बोलते रहेंगे तो आपके अंदर का बहुत anger, stress, anxiety, victim mentality यह सारी चीज़े आप release कर सकते हैं. अच्छा. यह बहुत ही effective self-help technique है जो घर पे आप खुदी कर सकते हैं. जो एजी. कभी-कभी emotions आपके अंदर stuck हो जाते हैं. तो कभी-कभी जब आपको दुखी और sad लग रहा है, it's not your own emotion. किसी और का emotion आपने पकड़ रख रहा है. अपने energy field में. उसको release करने के लिए बहुत easy यह tool. Pooja, my big favorite was affirmation sentences also, जो आपने हर chapter में दिये हैं. और वो लोग अपना भी बना सकते हैं. आपने बड़े अच्छे, helpful way से, कि जैसे मैं empowerment की है, कि I am powerful या ऐसे करके. उसके बारे में आपको क्या लगता है? कि are they really, they work? They work beautifully. I am telling you, हर psychologist, therapist, not just spiritual coaches use these techniques. Affirmations will actually change the way you believe. Because आप जो बिलीव करेंगे subconscious mind में, आप वही energy attract करते हैं. So the universe responds to your subconscious thoughts, not your conscious thoughts. Right. So आपका subconscious thinking change करने के लिए, वो affirmations बहुत मदद करते हैं. तो मैंने हर chapter के end में 10-15 affirmations देनी हैं. Great. That's really wonderful. And everybody else, please stay tuned. Let me take a short break. Welcome back, Pooja. And thank you so much for being here. I am just loving this conversation. और मेरे व्यूवर्स भी messages आपको भेज रहे हैं. और मैं आपको जरूर फॉर्वर्ड कर दूंगी बाद में पर सत्वान जी ने अभी काया है के ये भी एक form of divine play है के आप उनिवर्स की तरफ से भेजे गे हैं इस समें हमें जगाने के लिए. So, all this conversation is not accidental. This is happening because we all need to wake up and look at ourselves and question to move forward to more purity and more self-power. So, she is saying this is also कोई कोई कोईंस नहीं है. इस अदिवान बाद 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 आपकोईंस नहीं होता है उनिवर्स में. I agree with her. So, universe is flowing through you. That's what she is saying. So, I am really feeling really good about it. You know, to make it more easier for us, you know, to make it more easier for us, you know, what do you do? Do you have a routine that helps you to stay on the path of the day? Because we were talking about earlier that you have to go on the path and then rebound, then you think that we are doing the same thing in your life. So, so that it stays. What do you suggest? What do you do? तो मैं, everyday basis पे, every morning meditation करती हूँ. मैं को seven years हो गए है, मैं transcendental meditation करती हूँ. मैं highly recommend करती हूँ हरे के लिए अपने आपको balance center करने के लिए और जैसे कहते हैं, to connect with consciousness, connect with your highest self. वो meditation, चाहे आप पांच मिनिट करें, बीस मिनिट करें, आदा घंटा करें, मैं आदा घंटा रोज मौनिंग meditation करती हूँ. रोज रात को सोने के पहले, मैं एक gratitude journal में लिखती हूँ. रोज 10 points, तीन साल हो गया है कि एक भी दिन मेरा gratitude journal एक app है, जिसका नाम है gratitude, उसको भी आप डाउनलोड करते हो, आप पे, फोन पे आप कहीं पे भी जा रहे हो, तो पिसली एक घंटे में पे जो भी अच्छा हूँ आप की life में आप लिखते जाए, उससे आप reinforce करते जाते हो कि आपका फिर माइन की रिवाइरिंग टोटली चेंज हो जाती है, इंस्टेड आप फिलिंग लाइनिंग और ब्लेमिंग और वाइनिग, यू भूव तो फिलिंग कंटेंटमेंट में पीस, तो वह मैं हाइली रेक्टेमेंड करती हूँ और मैं वन्स अमन्थ थेरपी सेश करने के साथ काम करने के लिए, जैसे कि मेरे अंदर कुछ खास ब्रोकन तो नहीं है, कोई खास प्राब्लम तो नहीं है मेरे लाइफ में कि मुझे किसी और की मदद लगे, लेकिन हमेशा एक बस तू तू टौकिंग पॉइंट, जिसके साथ एक न्यूटल पार्टी आप Even for a therapist once a month, I think it's almost should be mandatory in everybody's lives. हम लोगों, you're so right! हम लोग इतना आपभाइद करते हैं और हम लगता है कि हम उस community से हैं, कि हमारे पस तो सारे हैं हमें किसी और के पास जाने की क्याश्र होते हैं. So this is definitely different. The professional chat and वो ममा के साथ बैठके chat, जिसमें हर वकत mind conscious है. यकि वो इंख्रान अपने प्रोजेक्शन आप पे डालेगा, अपने बिलीफ सिस्टेंज डालेगा instead of cleaning up your belief systems. और हमारा भी मन जो है, I think वो इतना active होता है to share with the near one कि उसको कैसा लग रहा है, उस पे क्या असर होगा, वो तो नहीं जादा फिकर करेगा, all that stuff is already working, so yeah. और यूदे टूदे जस बीग माइंडफूल के आप अपने happiness की responsible खुद है, you are the architect of your own happiness, यह किसी और की responsibility नहीं आपको खुश रखना, किसी और की response, यह आप फिर से सुनिये, किसी दुनिया में किसी और की responsibility नहीं है, आपको खुश रखना, यह आपकी responsibility है, अपने आपको खुश और चाहे आप किसी और को खुश रख सके नहीं रखे, पहले, सबसे पहले अपने आपको खुश रखो, क्योंकि जब आप खुश हो सकते हो, तभी आप खुश ही बाढ़ सकते हो, यह बना खुश ही नहीं बाढ़ सकते हो, क्योंकि जो खुद के पास होगा तो बांटेंगे that's true that would be a great affirmation for the night or morning also I am totally responsible for my own happiness I am responsible for my own happiness I am whole and complete as I am I derive my self-worth only from myself and I am mentally and emotionally calm and stable ये मैं रोज कहते हूं रोज कहते हूं I think this is really a great book and Art of Becoming Whole A Guide to Self Mastery Pooja this is a great job done I think आपने जो भी ये जर्नी अपने लिए जो भी सवारा in a way अपनी लाइफ को सवारा और बाकियों के लिए इसको एक कहते है ना के बड़े सुन्दर तरीके से कथा कर दिया है so that it's easy for people like us so I am really grateful and thank you so much for joining us taking out time for us हमारे सारे परिवार को से मिलने के लिए and I think I take this chance to say that some other time also we will be together because there is so much to talk on this field कितना कुछ है जो and I am very grateful to be on this show and for this opportunity so thank you thank you so much आज मेरे ग्रैटिट्टीट जर्नल में पुजा का नाम तो लिखा गया so और मेरे ग्रैटिट्टीट जर्नल में आपका और इस शो का so thank you thank you so much for being here आज वस्ते एंनाए today साट्रियकार